हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Gujarati KitchehINDI में। आज हम बनाएंगे व्रत वाली आलू की सूखी सब्जी की रेसिपी। बहुत ही आसानी से बन जाती है और बहुत ही टेस्टी बनाई जाती है। तो ये शिवरात्रि पे आप ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ऐसी नई नई रेसिपी के देखने के लिए हमारी चैनल Gujarati Kitchen Hindi को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी गुजराती में देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल गुजराती किचन भी है, तो आप उधर भी देख सकते हैं। तो चलिए आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है बॉयल आलू। मैंने छिलके निकाल के उस चार मीडियम साइज़ के ले लिए हैं। तो चलिए अभी हम उसको मीडियम साइज़ में कट कर लेंगे कुछ इस तरीके का। आप इससे ज़्यादा या कम क्वांटिटी का भी बना सकते हैं, आपको जितना चाहिए उसके हिसाब से आपको बनाना है। तो मैंने इस तरीके से आलू को काट के तैयार कर लिया है। तो सारे आलू को सेम तरीके से काट के तैयार करने हैं। बॉईल करने के बाद ही हमें कट करके ले लेना है। अभी हमें लेना है एक शकरकंद। एक शकरकंद को बॉईल करके छिलके निकाल के लेना है। शकरकंद आलू की सब्ज़ी में एक ऐड करने से बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है, तो आप उसे ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो मैंने एक लिया है, उसको भी हमें सेम तरीके से कट कर लेना है। मीडियम साइज़ में कट कर लेंगे। तो ये हमारा शकरकंद भी कट के तैयार हो चुका है। तो आलू और शकरकंद को साथ में ही ले लेंगे। तो आप देखेंगे कि मैंने शकरकंद को पूरा कट करके तैयार कर लिया है। अगर आपको शकरकंद नहीं पसंद है तो आप ऑप्शनल है, ना डालिए, लेकिन इस तरीके की आप आलू की सब्ज़ी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो मैंने इसको भी प्लेट में ले लिया है। तो चलिए अभी एक पैन को गर्म करने के लिए रखेंगे। पैन के अंदर अभी हमें ऐड करना है तेल। अगर आप चाहें तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं, व्रत में कई लोग घी का भी यूज़ करते हैं। तो मैंने ऐड किया है दो चम्मच तेल और तेल को हम गरम करने के लिए रखेंगे। जैसे ही ये गरम हो जाए तो अभी ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा से अच्छे से भुनने देंगे। तब तक हमें अभी हम ऐड करेंगे चार से पाँच कटे हुए हरी मिर्च, बारीक वाली ली है। आपको जितना तीखा सब्जी पसंद है आप उसके हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हम डालेंगे करी पत्ता, तीन से चार करी पत्ता ऐड कर देंगे। अभी अच्छे से उसको एक से दो सेकंड के लिए भून लेंगे और गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम ही रखेंगे। उसके बाद हमें तुरंत ही जो कटे हुए आलू रखे हैं उसको भी ऐड कर देने हैं। उसके बाद अभी हम सारे मसाले ऐड करेंगे। उससे पहले डालेंगे सेंधा नमक। मैंने आलू को बॉईल करते समय भी नमक ऐड किया था, तो आप उसके हिसाब से डालिए। अभी हम डालेंगे मूंगफली का पाउडर। भुना हुआ मूंगफली के पाउडर लिया है तीन बड़े चम्मच, तो वो ऐड कर दिए हैं। उसके बाद हमें ऐड करना है काली मिर्च का पाउडर। आप चाहे तो होल काली मिर्च को भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने आधा चम्मच पाउडर ही ऐड कर दिया है। और लास्ट में हम ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर। अगर आप नहीं खाते हैं तो ऑप्शनल है, ना डालिए। इसे कलर और टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो चलिए अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। जैसे ही सब्जी मिक्स हो जाए उसके बाद हमें ढक के उसको पका लेना है।
ताकि ये अच्छे से थोड़े मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। अगर आप चाहे तो चीनी का यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। शकरकंद डाला है इसलिए हल्की मिठास उसके अंदर रहेगी तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, आप देखेंगे। उसके बाद लास्ट में अभी ऐड करना है नींबू का रस। एक नींबू का रस लिया है, एक नींबू, उसका रस ऐड कर देंगे। तो ये हमारी चटपटी खट्टी मीठी हमारी ये सूखी आलू की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। थोड़ी देर के लिए अभी ये मिक्स होने के बाद अभी हम उसको थोड़ा सा ढक के पका लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए ही गैस का फ्लेम स्लो करने के बाद ही पका लेना है। तो ये हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। ऊपर से फ्रेश धनिया के पत्ते डाल के हम सर्व करेंगे। आप उसको दही या फिर मसाला छाछ के साथ सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।